हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम gobhi ki sabzi बनाएंगे, आलू गोभी की। ये आलू है और गोभी को भी मैंने कट कर लिया है, साथ ही साथ अदरक को ग्रेट कर लिया है और ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर है, इसको भी मैंने काट लिया है बारीक बारीक। इधर मैंने सरसों का तेल लिया है कढ़ाई में। तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें जीरा और हींग डाला है और साथ ही साथ हम इसमें टमाटर डाल देंगे और इसको मिला लेंगे अच्छे से। ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है और आप बिना प्याज और लहसुन की आलू गोभी की सब्ज़ी अगर आप ऐसे बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको। इसके साथ हम इसमें डालेंगे अदरक, ग्रेट किया हुआ अदरक है ये। अदरक डालने से गोभी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। टमाटर को गलाने के लिए हम डालेंगे इसमें नमक। नमक अपने स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं। मैंने दो चम्मच नमक डाला है। टमाटर में मिला लेंगे नमक को अच्छे से। गैस की फ्लेम मीडियम पे है। अब हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। मैंने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाला है इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है मैंने इसमें। और साथ ही साथ हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। बहुत ही कम मसाले डाले हैं मैंने और सब्जी आप देखिएगा बहुत ही टेस्टी बनती है। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जले नहीं और पानी डाल के हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसको भूनना है। ये देखिए भून चुका है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी डालने से सब्जी में फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और इसमें डाल डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च। इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, अगर आप डाल देते हैं तो सब्जी का फ्लेवर इसमें जो कलर है बहुत ही अच्छा आएगा। मसाला भुन गया है, पाँच मिनट मैंने इसको भुना है मीडियम फ्लेम पे। तेल बिल्कुल अलग हो चुका है मसालों में, ये देखिए। अब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए आलू। आलूओं को हम मिला लेंगे मसालों में। आलू को मसाले में मिलाना बहुत ही ज़रूरी है, तो इसलिए क्योंकि इसमें आलू मसालों का फ्लेवर आलू में चला जाता है। साथ ही साथ इसमें हम गोभी भी ऐड कर देंगे। इन दोनों को हम मिला लेंगे अच्छे से। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी। अगर आप ज़्यादा ग्रेवी वाला रखना चाहते हैं तो थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड करें। अगर आप सूखी सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो अपने हिसाब से कम पानी ऐड करें। मैं बिल्कुल सूखी सब्ज़ी बनाऊंगी। मैं पाँच से छः मिनट के बाद सब्ज़ी चेक कर रही हूँ। ये देखिए आलू चेक करेंगे, आलू बिल्कुल हो गया है, सब्जी बिल्कुल डन है। गाइज़ अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपके पास मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। और ये सब्जी देखिए बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इस तरीके से बना के मुझे कमेंट करना।